वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार, jansatta में आपका स्वागत है। रामविलास पासवान की दूसरी पत्नी और चिराग पासवान की मां रीना का मायका दिल्ली में ही है। बावजूद इसके रामविलास पासवान से शादी के बाद वो कभी रात को वहां नहीं रुकती थीं और उसके पीछे छिपी थी एक चिंता जो हमेशा रीना को सताती रहती थी। क्या थी वो टेंशन, आइए जानते हैं। रामविलास पासवान की उम्र जब करीब आठ साल की थी तभी उनकी ग्रामीण परिवेश से ताल्लुक रखने वाली राजकुमारी देवी से शादी करा दी गई थी। पासवान का ज्यादातर वक्त शहर में ही बीता। ऐसे में उनके और राजकुमारी देवी के बीच पसंद नापसंद, रहन सहन और बौद्धिक स्तर पर जमीन आसमान का अंतर था। साल उन्नीस सौ सतहत्तर में जब वे पहली बार बिहार के हाजीपुर से रिकॉर्ड वोट से लोकसभा चुनाव जीतकर दिल्ली आए तो उनकी मुलाकात वाणिज्य मंत्रालय में डिप्टी डायरेक्टर के पद पर कार्यरत गुरुबचन सिंह से हुई। इसी दौरान वे गुरुबचन की बेटी अविनाश कौर के संपर्क में भी आए। पासवान और अविनाश कौर की नजदीकी बढ़ी और बाद में दोनों ने शादी का फैसला कर लिया। शादी के बाद अविनाश कौर ने अपना नाम बदलकर रीना पासवान रख लिया था। हाल ही में आई पासवान की जीवनी रामविलास पासवान संकल्प साहस और संघर्ष में लेखक प्रदीप श्रीवास्तव ने एल जे पी के दिवंगत नेता की जीवनी से जुड़े कई किस्सों को दिलचस्प अंदाज से पेश किया है। रामविलास अपनी दूसरी पत्नी रीना को प्यार से बीके कहकर पुकारते थे। प्रदीप श्रीवास्तव की किताब रामविलास पासवान संकल्प साहस और संघर्ष के मुताबिक पासवान ने कहा था कि मुझे याद नहीं है कि एक भी दिन ऐसा बीता हो जब बीके से मेरी बात नहीं हुई हो। अगर कहीं अकेले बाहर जाना हुआ तो सुबह और शाम कम से कम दो बार तो फोन पर बात हो ही जाती है। या तो वो फोन कर लेती हैं या मैं ही मिला लेता हूं। पासवान ने किताब में बताया था कि रीना का मायका दिल्ली में ही है। इसके बावजूद दोनों दिल्ली में कभी अलग नहीं रहे। अगर रीना कभी अपने मायके गई तो उसी दिन वापस आ जाती थीं, कभी रात नहीं रुकी, क्योंकि उन्हें पासवान की चिंता सताती रहती थी। बकौल पासवान, शादी के बाद वो एक तरीके से रीना पर निर्भर हो गए थे। कहीं बाहर जाना हो तो कपड़े वगैरह से लेकर दवाइयां वगैरह तक सब कुछ अटैची में रीना ही रखती थी। कौन सी दवा किस टाइम पर खानी है, सारी चीजें सहायक को बता देती थीं या तो फोन पर याद दिलाती रहती थीं।
पासवान जब बीमार पड़े थे तो रीना ने तमाम जतन किए। विशेष पूजा अर्चना से लेकर गुणदोष और ज्योतिष के सुझाव के आधार पर पति के लिए अंगूठी आदि भी बनवाई थी। गुरुद्वारे से लेकर मंदिरों तक गईं। ये रामविलास और रीना का प्यार ही है जिसकी वजह से दोनों के किस्से आज भी याद किए जा रहे हैं। ये सियासी प्रेम कहानी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और ऐसी ही दिलचस्प कहानियों के लिए बने रहिए jansatta के साथ।